विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इसमें हम यूपी बोर्ड क्लास टेंथ यानी कक्षा दस के गृह विज्ञान के सिलेबस को लेकर आए हैं, जो कि 2025 का सिलेबस है। इसमें यह बताया गया है कि आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है और कौन छोड़ना है। इसमें जितने भी चैप्टर दिए गए हैं केवल उन्हीं चैप्टरों का अध्ययन करना है और बाकी जितने भी और चैप्टर दिए गए हैं उन सबको आपको छोड़ देना है। तो आइए हम देखते हैं आपकी तैयारी कब से शुरू करनी है और कब तक और आपकी परीक्षाएँ कब हैं। तो जो बच्चे इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए बिना रुके हम शुरू करते हैं। अप्रैल महीने में आपको गृह प्रबंध में शिक्षिका द्वारा प्रतिवर्ष बजट का तैयार करना, इस चैप्टर का अध्ययन करना है। गृह प्रबंध शिक्षिका द्वारा प्रति वर्ष बजट का तैयार करना। आपको अप्रैल महीने में केवल एक चैप्टर पढ़ना था और यदि आप उसको नहीं पढ़े हैं तो अभी भी उसकी तैयारी आप कर लीजिए। मई महीने में गृह प्रबंध घर की सफाई और सजावट एक चैप्टर केवल पढ़ना है और इसी दोनों चैप्टरों का आपको बहुविकल्पीय प्रश्नों का भी अच्छे से अध्ययन करना है। उसके बाद जून महीने में आपकी छुट्टियां हो जाती हैं। फिर जब विद्यालय आपका खुलता है जुलाई माह में, इसमें आपको तीन चैप्टर पढ़ने हैं। प्रमुख रूप से देख लीजिए, गृह प्रबंध, गृह प्रबंध को पढ़ना है, आय व्यय और बचत, डाकखाना और बैंक के माध्यम, इस चैप्टर ये इकाई फर्स्ट में इन टॉपिकों को पढ़ना है। और इकाई दो में जिसमें स्वास्थ्य रक्षा है, जल, जल के स्रोत और उपयोग, घरेलू विधियों से जल शुद्ध करना, और उसके बाद चैप्टर तीन में आपको पढ़ना है गृह गणित, जिसमें दशमलव, जोड़ना, घटाना, गुणा तथा भाग, चाहे वह पैसे में हो रुपया, किलोग्राम, ग्राम, मीटर, सेंटीमीटर के संदर्भ में, लाभ हानि तथा साधारण ब्याज पर पढ़ना है। और इसी में आपको जो वर्णात्मक प्रश्न दिए जाते हैं, लॉन्ग प्रश्न, उसकी भी तैयारी करनी, यानी तीन चैप्टरों को आपको जुलाई में पढ़ना है। उसके बाद अगस्त महीने में भी आपको तीन चैप्टर का ही अध्ययन करना है, जिसमें स्वास्थ्य रक्षा में अशुद्ध जल से फैलने वाले रोग, जिसमें पेचिश, असार, हैजा, और इसके साथ साथ एक टॉपिक आपका इम्पोर्टेंट है टाइफाइड, और दूसरे में पर्यावरण और जनजीवन पर उसका प्रभाव, अपशिष्ट कचरा प्रबंधन, और तीसरे चैप्टर में कुछ सामान्य रोगों के कारण और उनके रोकथाम जैसे चेचक, छोटी माता, खसरा, डिप्थीरिया, टाइफाइड जिसे मियादी बुखार भी कहते हैं या मोती झरा भी कहते हैं, कुकुर खांसी, पीत ज्वर और मस्तिष्क ज्वार। अगस्त महीने में आपको कुल तीन चैप्टरों का अध्ययन करना है। उसके बाद सितंबर माह में आपको चार इकाई पढ़नी है, जिसमें आपका स्वास्थ्य रक्षा में कुछ सामान्य रोगों के कारण और उनके रोकथाम, rabies, hepatitis A B C D, malaria, dengue, chikungunya, हाथी पाँव, टिटनेस, क्षय रोग और विषैला भोजन का अध्ययन करना है। और अगले चैप्टर में वस्त्र और सूत विज्ञान पढ़ना है, जिसमें सिलाई किट, बेबी फ्रॉक या कुर्ता, पायजामा या पेटीकोट उपलब्धता के आधार पर। और तीसरे में वस्त्र और सूत विज्ञान, जिसमें कपड़ों की धुलाई तथा रख रखाव और धोने की विधियाँ और कैसे कपड़ों को कौन कौन कपड़े को, जैसे कपड़ों के प्रकार अलग अलग होते हैं, उसे किस तरह से इस्त्री करना है। कुल सितंबर में चार चैप्टर पढ़ने हैं। उसके बाद अक्टूबर माह में तीन चैप्टर आपको पढ़ना है, जिसमें रसोई घर की व्यवस्था, देख रेख और सफाई। अगले में भोजन तथा पोषण विज्ञान, जिसमें भोजन पकाने और परोसने की आधारित विधियाँ, तत्वों की सुरक्षा का ध्यान रखना। और इकाई पाँचवें में प्राथमिक पाँचवें में प्राथमिक चिकित्सा और गृह परिचर्या, जिसमें हड्डियों की टूट मोच और श्वसन तंत्र का प्रारंभिक ज्ञान, तीन चैप्टर। इसके बाद आपका अर्धवार्षिक परीक्षा आ जाता है। इस परीक्षा के बाद नवंबर महीने में आपको दो इकाई पढ़नी है, जिसमें पहला है भोजन तथा पोषण विज्ञान, मानव अस्थि संस्थान तथा संधियाँ, जबकि दूसरे में निम्न रोगों के रोगियों का भोजन, रोग की अवधि में और स्वास्थ्य लाभ के समय का भोजन, तीव्र ज्वार और दीर्घ अस्थायी ज्वार, अतिसार, पेचिश, गैस्ट्रोटाइटिस, मियादी बुखार, मलेरिया, क्षय रोग और लू लगना आपको पढ़ना है। और जितने भी चैप्टर आपको अक्टूबर नवंबर में आप पढ़े हैं, उन सब का आपको बहुविकल्पीय प्रश्नों को तैयार करना है।
उसके बाद दिसंबर महीने में आपको कुल चार इकाई पढ़नी है, जिसमें प्राथमिक चिकित्सा और गृह परिचर्या, प्राथमिक चिकित्सा और गृह परिचर्या, प्राकृतिक और कृत्रिम श्वसन, घायल स्थानांतरण हस्त आसन द्वारा, रोगी का स्पंजन करना, गर्म सेक, भपारा लेना, बर्फ की टोपी का प्रयोग। अगला है नाड़ी श्वसन गति और ताप का चार्ट बनाना। इसमें आपको कुल चार चैप्टरों को पढ़ना है। उसके बाद आपका आता है द्वितीय आंतरिक मूल्यांकन परीक्षा, जिसमें आपका आंतरिक मूल्यांकन विद्यालय पर शुरू हो जाता है। जनवरी महीने में आपको संपूर्ण पाठ्यक्रम की पुनरावृत्ति यानी दोहराना है और इसी समय प्री बोर्ड परीक्षा का आयोजन भी होगा। उसके बाद फरवरी माह में आपका बोर्ड परीक्षा का आयोजन होना है और 10 फरवरी के पहले ही आपकी परीक्षाएँ शुरू हो जाएंगी। तो इसमें यह बताया गया है कि आपको किस महीने में क्या-क्या पढ़ना है और कब पढ़ना है। तो इसमें जितने भी चैप्टर दिए गए हैं, इन सभी चैप्टरों को आप अपने गृह विज्ञान की कॉपी पर लिख लें, जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि हमें कौन सा चैप्टर कब पढ़ना है। तो इसी तरह से आप सभी चैप्टरों और सभी सिलेबस 2025 के विषयों का आप इस चैनल पर पा सकते हैं। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।